दोस्तों, अगर आप चाहते हैं ऑनलाइन पैसा कमाना और उस पैसे को स्मार्टली इन्वेस्ट करना तो सब्सक्राइब कीजिए हमारे YouTube चैनल को और बेल आइकन को दबाना बिल्कुल मत भूलिए। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अनिल और आज की इस वीडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूं कि Zerodha के अंदर अगर आपको ऑप्शंस में ट्रेड करना है तो आप किस तरह से कर सकते हैं। तो आज की इस वीडियो में मैं Step-by-Step सारी चीजें आपको लाइव ट्रेड करके बताने वाला हूं, तो इस वीडियो में बने रहिए। बिना देरी किए चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो और मैं लेकर चलता हूं आपको मेरी कंप्यूटर स्क्रीन पे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हम आ गए हैं एनएसई की वेबसाइट पे और यहाँ पर एनएसई की वेबसाइट में आपको जाना है LIVE market में और यहाँ पर जाना है इक्विटी डेरिवेटिव्स में। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि कंप्लीट ऑप्शन चेन जो है हमारे सामने आ चुकी है। यहाँ पर है निफ्टी और यहाँ पर आप देख सकते हैं अलग अलग एक्सपायरी डेट्स आपको यहाँ पर मिलने वाली है। तो हमें जो एग्जाम्पल लेकर चलने वाले हैं वो लेकर चलने वाले हैं चार मार्च की एक्सपायरी का। आप इससे आगे की भी एक्सपायरी ले सकते हैं। तो यहाँ पर अगर आप चार मार्च की एक्सपायरी लेते हैं तो यहाँ पर आप देखेंगे कि आपको जो मिल रहा है नीचे चेन, यहाँ पर आ रहा है ऊपर ऑप्शन कॉल्स और यहाँ पर आ रहा है पुट्स। तो कॉल्स और पुट्स दोनों में डिफरेंस क्या है मैं आपको बता देता हूं कि जैसे आप यहाँ निफ्टी देखेंगे, निफ्टी आज क्या है ऊपर की तरफ भाग रहा है, यानी कि निफ्टी में अगर बुल रन है, आपको लगता है कि निफ्टी ऊपर जाएगा तो आपको क्या खरीदना है, कॉल खरीदना है। अगर आपको लगता है कि निफ्टी गिरने वाला है तो आपको क्या खरीदना है, पुट खरीदना है, तो ही आपको फायदा होगा। तो याद रखिएगा, बड़ा सिंपल सा फंडा है कॉल और पुट का कि अगर निफ्टी में अगर आप ट्रेड कर रहे हैं या किसी स्टॉक में भी ट्रेड कर रहे हैं आप ऑप्शंस के लिए, तो आपको सिंपल क्या है, अगर वो स्टॉक या निफ्टी ऊपर जाएगा तो आपको खरीदना है कॉल, और अगर वो निफ्टी या फिर वो स्टॉक या बैंक निफ्टी हो, अगर वो गिरने वाला है तो आपको क्या खरीदना है, पुट खरीदना है। तो ये बेसिक सा फंडा है। और अगर आपको कंप्लीट ऑप्शन चेन का एनालिसिस समझना है तो उसके लिए सेपरेट वीडियो है, लिंक डिस्क्रिप्शन सेक्शन में दे दूंगा, वहां से जाके आप उसे चेकआउट कर सकते हैं। अब बात कर लेते हैं कि हम इसमें ट्रेड कैसे करेंगे। तो अभी मैं एक सिंपल आपको ट्रेड करने के बिहाफ पे कोई एक ऑप्शन चेन इसमें से सेलेक्ट कर लेता हूं, क्योंकि आज जैसे मार्केट जो है वो ऊपर जा रहा है तो मुझे क्या करना है, मुझे खरीदना है ऑप्शन का कॉल। तो यहाँ पर हम एक काम कर लेते हैं, एक ऑप्शन चेन सेलेक्ट कर लेते हैं, जैसे कि यहाँ पर हम ले लेते हैं ये वाली ऑप्शन चेन पंद्रह तीन सौ की। तो यहाँ पर आपको सिंपली क्या करना है, जब आपको सर्च करना है तो सिंपली आपको यहाँ पे क्लिक करना है, यहाँ लिखना है निफ्टी पंद्रह तीन सौ। तो यहाँ पर आप जैसे ही निफ्टी पंद्रह तीन सौ करेंगे तो यहाँ पर देखिए आपके पास आ गया है मार्च का, और यहाँ पर देखिए वीकली डब्ल्यू लिखा हुआ है, यानी कि वीकली। इसको मैं आपको ऐप पे भी करके बता दूंगा। तो यहाँ पर पंद्रह तीन सौ का आपको क्या करना है, वीकली एक्सपायरी है, देखिए चार मार्च वीकली लिखा हुआ है यहाँ पर इसके आगे। तो आपको सिंपली क्या करना है, इस प्लस पे क्लिक करना है, ये ऐड हो जाएगा। इसके बाद आप देखेंगे तो यहाँ पर ये ऐड हो गया है। अब ये इस तरह से ऐड हो गया है। अगर मैं आपको ये मोबाइल पे भी करके दिखाऊं तो आप मोबाइल पे भी देख सकते हैं कि किस तरह से इसे ऐड करेंगे। तो यहाँ पर मोबाइल पे भी मैंने क्या किया है, सर्च किया है सिंपल, तो यहाँ पर पंद्रह तीन सौ किया तो सेम आ गया। देखिए चार मार्च वीकली लिखा हुआ है, तो डब्ल्यू लिखा हुआ है मतलब वीकली एक्सपायरी है। यहाँ प्लस पे क्लिक करेंगे तो ये देखिए यहाँ पर ऐड हो गया है। तो बेसिकली इस तरह से आप सिंपली इसे ऐड कर सकते हैं। ये तो बात हो गई कॉल की। अगर आपको पुट भी ऐड करना है तो आप ऑप्शन चेन में जाके चेक कर सकते हैं कि आपको किसका पुट ऐड करना है। तो जो आपको पुट ऐड करना है वो आप यहाँ से उठा सकते हैं। तो जैसे मैं सैंपल एक पुट ऑप्शन उठा लेता हूं, तो जैसे हमने यहाँ पर सेलेक्ट कर लिया तेरह आठ सौ का, तो आपको सिंपली क्या करना है, निफ्टी तेरह आठ सौ का आपको पुट खरीदना है। तो पुट के लिए ऐड करना है तो सिंपली यहाँ प्लस पे करके ऐड कर देंगे। तो लेकिन देखिए अभी पुट में नुकसान है हमें, ठीक है ना। तो बेसिकली जैसा मैंने कहा था आपको कि जब मार्केट ऊपर जाता है, यहाँ देखिए निफ्टी ऊपर जा रहा है तो कॉल बढ़ रहा है हमारा, तो कॉल खरीदना है, फिर आपको कॉल में फायदा होगा। अगर ये निफ्टी नीचे जाएगा तो आपको किसमें फायदा होगा, पुट में फायदा होगा, ठीक है। तो ये तो अंडरस्टैंडिंग क्लियर हो गई। अब मैं आपको एक बार ऑप्शन समझा देता हूं कि मोबाइल में जब हम करते हैं और जब हम यहां पर करते हैं तो दोनों में ऑप्शन जो है हमें सेम मिलते हैं। कैसे, आपको मैं दिखाता हूं। तो यहां पर मैंने इस पर क्लिक किया और बाय पे क्लिक करता हूं। अभी आप देख सकते हैं कि जो ऑप्शंस यहां पर आपको मोबाइल में दिख रहे हैं वही आपको ऑप्शन यहां भी दिखाई दे। तो यहां पर अगर आपको ऑप्शंस के लिए ट्रेड करना है तो आपको सबसे पहले बाय करना है। तो बाय करने के लिए आपको क्या करना है, सिंपली इसके ऊपर जाना है, यहां पर बी पे क्लिक करना है, बाय। तो बाय पे जब आप क्लिक करेंगे तो यहां पर आपको डिफरेंट ऑप्शंस दिख जाएंगे, जैसे कि आपको यहां पर अभी दिखाई दे रहे हैं। तो यहां पर अब अगर आप मोबाइल देखेंगे तो मोबाइल की जो स्क्रीन आपको दिख रही है और जो आपको यहां पर स्क्रीन दिख रही है, दोनों में क्या डिफरेंस है। तो आप देखिए रेगुलर लिखा हुआ है यहाँ पर, रेगुलर ऑर्डर, रेगुलर ऑर्डर में ओवरनाइट जो कि एनआरएमएल नॉर्मल, तो यहां भी देखिए आप नॉर्मल, तो ये नॉर्मल ऑर्डर है। और जब नॉर्मल ऑर्डर पे क्लिक करते हो आप तो यहां पर आपको सारे के सारे ऑप्शंस एज इट इज वैसे ही मिलते हैं जैसे आपको यहां पर मिलते हैं। यहां पर देखिए ओवरनाइट अगर आपको होल्ड करना है, यानी कि अगर आपने ऑप्शंस खरीदा और आपको उस ऑप्शंस को ओवरनाइट होल्ड करना है या आपको एक्सपायरी तक के लिए होल्ड करना है, तो सिंपली आपको करना क्या है कि आपको ओवरनाइट वाले पे क्लिक करना है, जिसको कहते हैं एनआरएमएल। तो यहां पर अगर आप देखेंगे यहाँ ओवरनाइट नहीं लिखा हुआ है मोबाइल ऐप में, यहाँ पे सिर्फ एनआरएमएल लिखा हुआ है, यानी कि नॉर्मल। तो आपको यहाँ पर नॉर्मल सेलेक्ट करना है अगर आपको एक्सपायरी तक होल्ड करना है। और एक्सपायरी कब है, आपने खुद सेलेक्ट किया है चार मार्च की। तो यहाँ पर अभी आपने चार मार्च की एक्सपायरी वाला स्ट्राइक प्राइस लिया है, तो आपको चार मार्च तक आप इसे होल्ड कर सकते हैं। तो ये तो बात समझ में आ गई कि नॉर्मल में अगर आपको पोजीशन अपनी ओवरनाइट होल्ड करनी है या फिर आपको आपकी एक्सपायरी तक होल्ड करनी है तो आपको नॉर्मल ऑर्डर सेलेक्ट करना है। और नॉर्मल ऑर्डर में जो ऑप्शन है आपको वो सारे के सारे सेम मिलते हैं जो आपको ऐप में मिलते हैं। इसी तरह से अगर आप Intraday की बात करेंगे तो यहां पर भी अगर आप एमआईएस में जाएंगे तो Intraday में भी आपको ऑप्शंस वही सारे मिलते हैं, market order, limit order, SL order, SLM order, day, validity, ये सारे के सारे ऑप्शन अगर आप नीचे देखेंगे तो यहां पर भी आपको बिल्कुल सेम मिलने वाले हैं। बस अभी फर्क क्या हो गया है कि जो आप यहाँ पर बीओ, सीओ, एएमओ ऑर्डर देख रहे हैं वो यहाँ पर आपको विंडो में अलग अलग मिल गया। कवर ऑर्डर यहाँ से लगता है, एएमओ ऑर्डर यहाँ से लगता है और बाकी आपका रेगुलर ऑर्डर यहीं से लगता है। तो यहाँ पर तीनों ऑर्डर अलग अलग कर दिए गए हैं। जो नीचे आपको वैरायटी दिख रही है ये बेसिकली रेगुलर, बीओ, सीओ, एएमओ, तो यहाँ पर रेगुलर, कवर ऑर्डर और एएमओ ऑर्डर, ये तीनों आपको अलग अलग दिखाई दे रहे हैं विंडो पे। बाकी आपको मोबाइल पे ये तीनों यहाँ पर सिलेक्शंस पे ही सारी की सारी चीजें आ जाती हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले हम एक एक ऑप्शंस को अच्छी तरह से समझ लेते हैं ताकि उसके बाद आपको ट्रेड करने में बहुत ज्यादा आसानी होगी। तो ध्यान से सुनिएगा जो मैं चीजें बताने वाला हूं। पहला ऑप्शन है Intraday, यानी कि मार्जिन Intraday स्क्वायर ऑफ। अगर आप एमआईएस में ट्रेड करते हो तो आपको ये पोजीशन जो है आज ही क्लोज करके जानी पड़ेगी, यानी कि आज के आज आप इसको सेल करना पड़ेगा। अगर आप सेल नहीं करते हैं तो Zerodha खुद आपकी इस पोजीशन को स्क्वायर ऑफ कर देगा तीन बज के बीस मिनट पे, और कभी-कभी ये स्क्वायर ऑफ पहले भी कर देता है तो उसके लिए ऑलरेडी इंटीमेशन आ जाता है। लेकिन यहाँ पर तीन बज के बीस मिनट पे आपकी पोजीशन स्क्वायर ऑफ हो जाएगी, जिसके लिए आपको अलग से चार्जेस भी देने पड़ेंगे। तो बेटर है कि आप अगर एमआईएस में ट्रेड करते हैं ऑप्शंस के अंदर तो आप अपनी पोजीशन को सेम डे में तीन बज के बीस मिनट से पहले पहले स्क्वायर ऑफ कर दें, और कोशिश करें तीन दस तक, तीन पंद्रह तक स्क्वायर ऑफ पहले ही कर दें। ये तो हो गई Intraday की बात। ओवरनाइट अगर आप रखते हैं तो आप इस पोजीशन को कैरी फॉरवर्ड कर सकते हैं ओवरनाइट, और आप इसे होल्ड कर सकते हैं अप टू एक्सपायरी। अगर आपने चार तारीख की एक्सपायरी ली है जैसे एग्जांपल के तौर पे, तो आप चार मार्च तक इसे आप होल्ड कर सकते हैं। ठीक है, तो ये समझ में आ गया ओवरनाइट कैसे करते हैं, Intraday कैसे करते हैं। तो अब हम बात करते हैं Intraday में डिफरेंट जो ऑप्शंस है, मार्केट है, लिमिट है, एसएल है, एसएलएम है। पहले बात करते हैं मार्केट ऑर्डर की। मार्केट ऑर्डर वो ऑर्डर होता है कि जैसे ही आप मार्केट ऑर्डर लगाएंगे तो उस वक्त मार्केट में जो भी प्राइस चल रही होगी उस स्टॉक की या निफ्टी की, जो भी आप सेलेक्ट करते हैं, आप स्टॉक पे भी ऑप्शंस कर सकते हैं, निफ्टी में भी कर सकते हैं, बैंक निफ्टी में भी कर सकते हैं, लेकिन उस वक्त मार्केट में जो प्राइस चल रही होगी उसी प्राइस पे एग्जीक्यूट हो जाएगा। देखिए यहाँ पर प्राइस का ऑप्शन डिसेबल्ड है इसीलिए। अगला ऑप्शन होता है लिमिट, यानी कि अभी करंट प्राइस चल रही है नाइनटीन रुपीज फिफ्टी फाइव पैसा। अगर आप चाहते हैं इसे बाय करना नाइनटीन रुपीज फोर्टी पैसे पे, तो आपको एक लिमिट प्राइस सेट करनी है। लिमिट प्राइस से होगा क्या कि जो आपका ऑर्डर है वो आपकी दी हुई प्राइस पे जाके एग्जीक्यूट होगा। जब तक आपकी प्राइस नहीं आएगी आपका ऑर्डर एग्जीक्यूट नहीं होगा। तीसरा है एसएल। आपने बहुत बार सुना है कि एसएल जो होता है Stop Loss ऑर्डर होता है, यानी अपने लॉस को कम करने के लिए ऑर्डर लगाया जाता है। लेकिन बहुत बार ऐसा होता है कि अगर आपको हायर प्राइस पे बाय करना होता है, जैसे कि बहुत सारे लोग पूछते हैं हम हायर प्राइस पे क्यों बाय करें जब हमें लोअर प्राइस पे मिल रहा है, तो उसका रीजन यह है कि यानी कि आपको लगता है कि ब्रेकआउट लेवल है कि यहां से जब ऊपर जाएगा तो ही ये स्टॉक ऊपर जाएगा, या ये निफ्टी जो है इस ब्रेकआउट से ऊपर जाएगा तो ही ऊपर जाएगा, अदरवाइज नहीं जाएगा। जैसे कि मैं एग्जांपल अगर इस चार्ट को ओपन करूं तो यहां पर अगर इस चार्ट को ओपन करने के बाद हो सकता है कि किसी ने अपना एनालिसिस किया ट्रेडर ने, और उसने कहा कि बीस रुपए पचास पैसे पे जब ये ऊपर जाएगा तो ही ऊपर जाएगा, अदरवाइज ये नीचे जाएगा। ठीक है, तो इस केस में क्या होगा, इस केस में वो ऊपर बाय करेगा। तो उसके लिए वो क्या करेगा कि यहां पर एक ट्रिगर प्राइस लगाएगा कि लेट सपोज कि बीस रुपए की ट्रिगर प्राइस लगा दी और बीस रुपए पचास पैसे पे उसने लगा दिया कि मुझे ये बाय करना है। तो ये एसएल जो है बाय करने के लिए भी यूज में आता है, खाली Stop Loss लगाने के लिए नहीं बल्कि बाय करने के लिए भी यूज में आता है। तो इसलिए ये एसएल ऑर्डर और एसएलएम ऑर्डर से भी आप बाय कर सकते हैं उस ट्रिगर प्राइस को देकर।
डे ऑर्डर जो होता है वो पूरे दिन के लिए वैलिड होता है, यानी कि आपने एक ऑर्डर लगा दिया, लगाने के बाद आपने उसे छोड़ दिया, जब वो आपकी प्राइस पे आएगा तो उसके बाद आपका उस पर्टिकुलर डे में एग्जीक्यूट हो सकता है ऑर्डर। इमीडिएट और कैंसिल, यानी कि जैसे आपने ऑर्डर लगाया और अगर आपकी प्राइस में वो स्टॉक मिल रहा है या वो ऑप्शन आप जो ट्रेड करना चाह रहे हैं वो ऑप्शन आपको मिल रहा है तो आपका ऑर्डर एग्जीक्यूट होगा, अदरवाइज कैंसिल हो जाएगा। तो ये बेसिक सा फंडा है। अब हम एक एक करके ट्रेड कर लेते हैं और फिर समझ लेते हैं कि कैसे क्या चलता है। तो यहाँ पर आपको ट्रेड करने के लिए सबसे पहले जाना है और बी फॉर बाय पे क्लिक करना है। बाय पे क्लिक करने के बाद हम आज लगाने वाले इंट्राडे ऑर्डर। जैसा कि मैंने आपको बताया कि मैं पहले एक मार्केट ऑर्डर लगा के आपको दिखाता हूँ। तो मार्केट ऑर्डर में जो भी प्राइस चल रही होगी उस प्राइस पे एग्जीक्यूट हो जाएगा। इमीडिएट और कैंसिल भी लगा सकते हैं आप, क्योंकि ये तो ऑर्डर एग्जीक्यूट होना ही होना है क्योंकि ये मार्केट प्राइस पे है। लेकिन हम लगाएंगे हमेशा ऑलवेज वैलिडिटी डे की रखा कीजिए। मार्जिन आपको कितना रिक्वायर्ड होता है आप यहाँ पर रिफ्रेश कर सकते हैं, तो आपको मार्जिन का पता लग जाएगा कि एक्चुअली में उन्नीस रुपए चालीस पैसे या तीस पैसे की प्राइस पे अगर आपको इसे बाय करना है तो कितना करना है। तो आप मार्केट में लगाना चाहते हैं तो मार्केट में अगर आप लिमिट लगाना चाहते हैं तो आप सिंपली अपने यहाँ प्राइस दे सकते हैं कि उन्नीस रुपए दस पैसे आपने प्राइस दे दी। इसके हिसाब से अब आपको कितना चाहिए, इतना पैसा आपके अकाउंट में होना चाहिए। तो अब मैं क्या करता हूं, इसको एक बार बाय कर लेता हूं। तो बाय पे मैंने क्लिक किया तो यहां पर देखिए आपका ऑर्डर जो है वो प्लेस हो गया है। ठीक है, एमआईएस ऑर्डर है, उन्नीस रुपए दस पैसे की प्राइस आपने लगाई है। एलटीपी जो चल रही है अभी उन्नीस रुपए तीस पैसे चल रही है। तो यहां पर आप देख सकते हैं कि ये जो ऑर्डर है वो एग्जीक्यूट हो गया है। और एग्जीक्यूट होने के बाद आप यहां पर जाएंगे पोजीशंस में, तो आप यहां देखेंगे पोजीशंस जो चल रही है वो आपको यहां पर दिखाई देगी। ठीक है, अब ये तो बात हो गई कि आपने ऑर्डर कर लिया। अब आपको यहाँ पर बहुत सारे लोग जो होते हैं वो इसको मैं डायरेक्टली एग्जिट भी कर सकता हूं, लेकिन मैं यहीं पर ही आपको Stop Loss और टारगेट ऑर्डर दोनों लगा के बता देता हूं और फिर बाकी ऑप्शंस भी मैं आपको समझाता रहूंगा। तो सबसे पहला आपको यहां पर क्लिक करना है। यहां पर क्लिक करने के बाद आपको क्या करना है, सेल करना है। क्यों? क्योंकि अब आपको Stop Loss लगाना है। तो सेल पे क्लिक किया तो यहां पर देखिए सेल पे क्लिक करते ही आपके पास सारे ऑप्शन आ गए। अब आपको क्या करना है, Stop Loss ऑर्डर लगाना है, तो आपको एसएल पे क्लिक करना है। अब एसएल Stop Loss जो है वो दो तरीके से आप लगा सकते हैं। कैसे कि आप पहले तो क्या करिए, या तो एसएल लगाइए। एसएल में होगा क्या कि आपको दो प्राइस देनी होगी। अब यहाँ पर ध्यान रखने की जरूरत है कि हमने उन्नीस रुपए दस पैसे की प्राइस पे खरीदा है, तो जैसे जैसे ये ऊपर बढ़ेगी प्राइस हमें फायदा होगा और जैसे जैसे गिरेगी हमें नुकसान होगा। तो हम कितना लॉस बियर कर सकते हैं। ठीक है, तो यहां पर लेट सपोज हमने बोला कि हम जब ये अट्ठारह रुपए नीचे जाएगा, ठीक है, और साढ़े सत्रह रुपए पे प्राइस डाल दी और अट्ठारह रुपए पे ट्रिगर प्राइस डाल दी, यानी कि जैसे जैसे ये गिरना शुरू होगा तो हमें क्या होगा कि जैसे अट्ठारह रुपए पे जाएगा तो वो जो ऑर्डर है आपका वो एक्सचेंज को चला जाएगा और एक्सचेंज में ऑर्डर जाने के बाद जैसी प्राइस आपकी सत्रह रुपए पचास पैसे हिट करेगी तो आपका ऑर्डर एग्जीक्यूट हो जाएगा। ये तो हो गया Stop Loss ऑर्डर, समझ में आ गया? तो मैं इस पे भी लगा सकता हूं, लेकिन एक बार और समझा देता हूं। एसएलएम जब आप लगाएंगे, देखिए ये ऑप्शन गायब हो गया, यानी कि अब क्या होगा कि ट्रिगर प्राइस आपकी अट्ठारह हो गई, तो जैसे ही ऑर्डर आपका एक्सचेंज पे गया, ट्रिगर हुआ, तो उसके पास जो भी नियरेस्ट प्राइस मार्केट में चल रही होगी उस प्राइस पे आपका ऑर्डर एग्जीक्यूट हो जाएगा। आई होप यहां पर आपको क्लियर हो गया होगा।
तो अब ये ऑर्डर मैं लगा देता हूँ। तो ये मेरा Stop Loss ऑर्डर हो गया। मैं यहाँ पर सेल पे क्लिक करता हूँ तो यहाँ पर देखिए ट्रिगर प्राइस लग गई है। अभी एलटीपी चल रहा है उन्नीस रुपए नब्बे पैसे और ये ट्रिगर प्राइस लग गई है। अब मुझे एक ऑर्डर और लगाना है, क्या लगाना है, टारगेट ऑर्डर। तो मैं वापस पोजीशन में जाता हूँ। तो यहाँ पर अब आपको क्या करना है, अब आपको जैसे टारगेट ऑर्डर लगाना है तो यहाँ पर आपको एग्जिट पे क्लिक करना है। एग्जिट पे क्लिक करने के बाद जो ऑप्शंस आपके पास बचता है वो ये है कि आपको लिमिट ऑर्डर लगाना पड़ेगा। ठीक है, अगर टारगेट लगाना है तो लिमिट ऑर्डर आप नहीं लगाएंगे तो टारगेट जो है वो आपको नहीं लगेगा। तो यहाँ पर सिंपली क्या करना है, अब आपको जैसे कि बीस रुपए नब्बे पैसे प्राइस चल रही है, आपने इक्कीस रुपए पे इसका सेल ऑर्डर जो है लगा दिया। तो यहाँ पर देखिए ऑर्डर प्लेस हो गया। यहाँ पर देखिए इक्कीस रुपए पे टारगेट ऑर्डर लग गया है और इसके नीचे हमने Stop Loss ऑर्डर लगा रखा है। अब इन दोनों में से कौन सा ऑर्डर पहले एग्जीक्यूट होगा, जो भी ऑर्डर एग्जीक्यूट होता है या फिर आपको मॉडिफाई करना है तो आप मॉडिफाई भी कर सकते हैं। कैसे, जैसे मैं आपको यहाँ मॉडिफाई करके भी दिखा देता हूँ। यहाँ पर मैं गया, मैंने मॉडिफाई किया ऑर्डर को। अब यहाँ पर आपको इक्कीस रुपए पे नहीं टारगेट लगाना तो आप इसे क्या कर सकते हैं, बीस रुपए अस्सी पैसे पे भी टारगेट को लगा सकते हैं। जैसे कि मैंने मॉडिफाई किया, ये देखिए जैसे मैंने मॉडिफाई किया तुरंत की तुरंत ऑर्डर एग्जीक्यूट हो गया। आप पोजीशन में आप जाओगे तो पोजीशन आपकी जो है वो जीरो हो चुकी है, क्वांटिटी जीरो हो गई, यानी कि यहाँ पर आपने एक सौ सत्ताईस रुपए का प्रॉफिट कर लिया। तो बेसिकली टारगेट ऑर्डर भी लगा दिया हमने और Stop Loss ऑर्डर भी लगा दिया। लेकिन अब ये जो ऑर्डर लगा हुआ है इसको आपको मैनुअली कैंसिल करना है, याद रखिएगा, कैंसिल करे बगैर जाइएगा मत। यहाँ पर इसको कैंसिल करना है और इस ऑर्डर को कैंसिल कर देना है। तो ये ऑर्डर कैंसिल हो गया है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये ऑर्डर जो है अब कैंसिल हो चुका है। आपको यहाँ ओपन ऑर्डर कोई भी नहीं होना चाहिए। जब भी आप जा रहे हैं शाम को तीन बज के बीस मिनट से पहले सारे के सारे चीजें स्क्वायर ऑफ कीजिए, उसके बाद जाइए। दोस्तों वीडियो बहुत लंबा ना हो इसलिए मैंने सिंपल एक ही ऑर्डर में आपको तीनों चीजें समझा दी है। पहला कि आपको सिंपल बाय कैसे करना है, तो आपने लिमिट ऑर्डर लगाया और बाय कर लिया, ठीक है, या फिर मार्केट ऑर्डर लगा के बाय कर लिया। उसके बाद आपने क्या किया, Stop Loss ऑर्डर लगा दिया और उसके बाद एक टारगेट ऑर्डर लगा दिया। तो आपके तीनों ऑर्डर मैंने आपको लगा के दिखा दिए अगर आप एमआईएस में ट्रेड करते हो तो। अगर आपको सिंपल कोई Stop Loss ऑर्डर नहीं लगाना, कोई कुछ नहीं लगाना, तो आप सिंपल क्या कर सकते हो, जस्ट बाय करो और सीधा सेल कर दो टारगेट ऑर्डर लगा के। बस इतना सा ऑप्शन है इसके अंदर और बहुत ज्यादा कुछ नहीं है। हाँ, बहुत सारे लोग बोलते हैं कि कवर ऑर्डर कैसे लगाया जाता है। पहली बात तो मैं एएम ऑर्डर की बात नहीं करता, क्योंकि एएम ऑर्डर अगर आप लगाते हैं तो ये आफ्टर मार्केट ऑर्डर होता है और आफ्टर मार्केट ऑर्डर का जो कंसेप्ट है वो बिल्कुल सेम है जैसा मैंने पहले वीडियो बनाया था, तो आप उसको जाके देख सकते हैं। तो यहाँ पर हम अगले ऑर्डर की बात कर लेते हैं जो कि है कवर ऑर्डर। तो कवर ऑर्डर आपको लगाना है तो कैसे लगाएंगे, तो देखिए कवर ऑर्डर में आपके पास जो ऑप्शन आता है सिर्फ एमआईएस का आता है, आपके पास नॉर्मल नहीं आता। देखो आप रेगुलर में जब जाते हो तो आपको ओवरनाइट होल्ड करने के लिए आता है, लेकिन कवर ऑर्डर जब भी आप लगाते हैं तो यहाँ पर जो आपके पास जो ऑप्शन है वो नहीं मिलता है। तो अब कवर ऑर्डर कैसे लगाते हैं ये देख लेते हैं। तो कवर ऑर्डर में दो टाइप के ऑर्डर लगते हैं, इस बात का खासतौर पर ध्यान रखिएगा। पहला लगता है आपका बाय ऑर्डर, दूसरा लगता है आपका stop loss order. Target order आपको नहीं लगता है। टारगेट ऑर्डर कैसे लगता है वो मैं आपको बताऊंगा। तो सबसे पहले आप हम यहाँ देखते हैं कि मैंने एक लिमिट प्राइस डाली। लिमिट प्राइस क्या, कि मुझे बाय किस प्राइस पे करना है। तो जैसे कि सपोज करो अभी बीस पॉइंट साठ चल रही है तो मैं यहाँ डालता हूँ बीस पॉइंट पचास, कि बीस पॉइंट पचास पे मुझे बाय करना है, या थोड़ी सी प्राइस अभी ज्यादा जा रही है तो बीस पॉइंट आप अस्सी ले लीजिए, ठीक है। उसके बाद अब Stop Loss आप कितना बियर कर सकते हैं, तो हम इसको बोलते हैं चलो कि अट्ठारह रुपए तक अगर जाता है तो मैं लॉस जो है वो बियर कर पाऊंगा, या फिर उन्नीस रुपए जाता है तब तक मैं लॉस बियर कर सकता हूं। तो अब मार्जिन मुझे कितना रिक्वायर्ड है, एक हजार उनतीस रुपए का।
सिंपल क्या करना है, बीस रुपए अस्सी पैसे की प्राइस पर मुझे खरीदना है और मुझे उन्नीस रुपए का Stop Loss पे हिट होगा तो करेंगे, ठीक है। अब यहाँ कवर ऑर्डर हम कर रहे हैं बाय। अब यहाँ ऑर्डर्स पे चलते हैं, तो यहाँ पर देखिए दो ऑर्डर एक साथ लग गए। पहला ऑर्डर ओपन है, सीओ ऑर्डर है, दोनों के दोनों आप देख सकते हैं कि इक्कीस रुपए पांच पैसे भी प्राइस चल रही है। ये ट्रिगर प्राइस उन्नीस रुपए है जो कि Stop Loss ऑर्डर है, ये बाय ऑर्डर के लिए है, ठीक है। यहाँ पे दिख रहा है। अब आप क्या कर सकते हैं, अगर आपको ये ऑर्डर मॉडिफाई करना है कि बाय करने की प्राइस बहुत लेट है और बहुत तेजी से मार्केट ऊपर जा रहा है, तो आप क्या कर सकते हैं, इसे बाय कर सकते हैं। तो यहाँ पर मॉडिफाई पे आपको क्लिक करना है सिंपली। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि आपका बाय ऑर्डर के लिए ये ओपन है, ठीक है। तो आपको करना क्या है कि यहाँ पर प्राइस जो है वो चेंज कर देनी है। जैसे कि मैं यहाँ पर जो प्राइस है वो ये कर देता हूँ मॉडिफाई, ये मैंने मॉडिफाई कर दिया है ऑर्डर। टारगेट ऑर्डर अभी ये देखिए हिट हो गया, बाय हो गया। अब ये मेरा Stop Loss ऑर्डर चालू हो गया है। अब पोजीशंस में अगर आप जाएंगे तो यहाँ पे देखेंगे कि एक कवर ऑर्डर है जो पिचहत्तर क्वांटिटी के साथ ये चल रहा है। तो यहाँ पर प्रॉब्लम क्या है बेसिकली, यहाँ पर आप उन्नीस रुपए की प्राइस पे जाएंगे तो आपका Stop Loss तो हिट हो जाएगा, लेकिन आपको यहाँ टारगेट लगाने का ऑप्शन नहीं मिलता है। तो करना क्या है, तो आपको सिंपली ऑर्डर्स में जाना है वापस से। यहाँ पर आपको एलटीपी यहाँ दिखाई दे रही है। आपको करना क्या है कि जब भी एग्जिट करना है तो सिंपल आपको ऑप्शंस पे क्लिक करना है, यहाँ पर एग्जिट पे क्लिक करना है और डायरेक्टली आप एग्जिट हो जाएंगे। तो यहाँ पर सिंपली एग्जिट पे क्लिक करना है, उस तरह से आपके पास ऑप्शन आ जाएगा एग्जिट ऑर्डर, एग्जिट ऑर्डर पे क्लिक कर देना है। पोजीशंस में जाके आप देखेंगे तो यहाँ पर आपकी पोजीशंस जो है वो जीरो हो चुकी होगी। तो यहाँ पर आपको ये देखना है हमेशा ऑलवेज कि जब भी आप ऑर्डर लगाते हैं तो यहाँ पर आपकी पोजीशन जो है वो बिल्कुल जीरो हो जानी चाहिए और ऑर्डर्स में जब आप जाएंगे तो आपके सारे ऑर्डर एग्जीक्यूटेड ऑर्डर में आ, आ जाने चाहिए, ओपन ऑर्डर कोई भी नहीं रहना चाहिए। तो ये बेसिकली तरीका होता है किसी भी ऑप्शंस को ट्रेड करने का। तो दोस्तों यहाँ पर एक चीज समझने की जरूरत है, चाहे आप निफ्टी में ट्रेड कर रहे हो, बैंक निफ्टी में ट्रेड कर रहे हो, या फिर अगर आप किसी स्टॉक के ऑप्शंस में ट्रेड कर रहे हो, तो फंडामेंटल सेम है, तरीका सेम है, आप उसको यूज करके आगे कर सकते हैं। तो यहां पर हमने बात कर ली एमआईएस के अंदर कि किस तरह से हम ट्रेड करेंगे। नॉर्मल में भी सेम तरीके से ट्रेड होता है। तो यहाँ पर अब बहुत सारे लोग ये सोचते हैं कि एक सौ इकतीस रुपए का इनका फायदा है, तो बेसिकली ऐसा नहीं होता है। तो एक बात याद रखिएगा, यहाँ पर Zerodha का कैलकुलेटर आप ओपन कर सकते हैं गूगल में जाके। तो ये Zerodha का कैलकुलेटर आप ओपन यूज कर सकते हैं एफ एंड ओ में जाके, और एफ एंड ओ फ्यूचर्स और ऑप्शंस, हमें ऑप्शंस में करना है तो यहाँ पर आप अपनी जो डिटेल्स है कि कितने में आपने बाय किया था, कितने में सेल किया और कितनी क्वांटिटी करी है, तो आपके पास जो यहाँ पर नेट प्रॉफिट लॉस यहाँ पर आपको दिख जाएगा। तो आप Zerodha कैलकुलेटर यूज कर सकते हैं, आपके ब्रोकरेज और टैक्सेस मिला के कितना आपका नेट प्रॉफिट एंड लॉस है। तो यहाँ पर अगर आप एमआईएस में ऑप्शंस ट्रेड करना चाहते हैं तो बेसिकली ये पूरा का पूरा एंड टू एंड प्रोसीजर है। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। आशा करता हूँ वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि इसी तरह की वीडियो मैं आपके लिए लाता रहता हूँ। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।